दोस्तों आपका स्वागत है इस अद्बुत और रहस्मे कहानी में जहां हम आपको एक ऐसे होटल की सची गटना बताएंगे जो रातो रात गायव हो गया 1979 में फ्रांस की इस अजीव मामले में दुनिया को हैरान कर दिया एक होटल कुछ यात्री और फिर जो हुआ उसे सुनकर आपके रूम पे खड़े हो जाएंगे तो वीडियो के साथ बने रहे हैगा क्या ये समय का खेल था या कुछ और रहसे बरी इस गटना के हर हिस्से को जानने के लिए वीडियो को अन्तद देखे तो क्या आप तयार हैं तो आई ये शुरू करते हैं इस रहसे में यात्रा को 1979 पर एक शांद और थंड़ा दिन था दो ब्रिटिश कपल्स चेफ और पाउला साथी रोड़नी और वेंडी फ्रांस में चुटियां पिता रहे था वो दचिनी फ्रांस के सुंदर इलाके में यात्रा कर रहे थे जब अचांदक उन्हें ठहरने के लिए एक होटल की जरूर लेकिन दोस्ताना था होटल के अंदर का माहौल और भी अजीव था वहां के फरनीचर और सजावटी पुराने जमाने की तरह थी जैसे कि किसी दूसरी सदी में पहुंच गया था कुछ चीजे सामाने नहीं लग रहे थे लेकिन सबने इस यात्रा की थकान समझ कर नजर देख रहा है सुबह जब वो जागे उन्होंने पाया की होटेल में कुछ बदलाव हो गए वे रात वाले होटेल में नहीं थे हर चीज एक्दम आदूनीक हो चुकी थी दरवाजी खेड़कियां और सजावटरात की तुलना में पूरी तरह बदल चुके थे उन्होंने जल् में इससे संपर किया और गटना के बारे में बताया तो कोई भी उनकी बात पर विश्वास नहीं कर रहा था पुलिस ने उस चेतर जी जांच की लेकिन उन्हें ऐसा कोई पुराना होटल नहीं मिला जैसा कॉपल्स ने बताया दोनों कॉपल्स वापस पुलिटेन लोड़े लेकिन उस रहसमे होटल का रहस्या कभी नहीं सूथ है आस तक उस होटल के बारे में कोई और जानकारी नहीं मिल पाई है क्या हुए किसी अन्य समया आया में प्रवेश कर गए थे या यह सब एक मैस ब्रंट है तो दोस्तों ये थी एक अद्बूत और रहस्या कहा नहीं क्य क्या भी कभी ऐसे रहस्या का साना कर चुके हैं अगरहां तो हमें कमेंट्स में जरूर बखाने और ऐसे और रहस्या है रहां कर देने वाले किस्टों के लिए हमारे चैनल को लाइफ कमेंट पर सब्सक्राइब पर नह ना भूले अगले वीडियो तक के लिए जुड़े रह आपका दिन शुरे